Welcome to our channel Law Kaksha student. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Transfer of Property Act 1882 में important topic onerous gift. Start करते हैं। अगर हम बात करते हैं सिंपल मीनिंग के बारे में कि Onerous Gift का मतलब क्या होता है, तो क्या डेफिनेशन निकलती है? The basic meaning of an onerous gift is a gift with a liability, यानी कि ऐसा गिफ्ट जो किसके साथ आ रहा है? लायबिलिटी के साथ आ रहा है। Where a gift is in the form of a single transfer to the same person of several things of which one is and the others are not burdened by an obligation, the donee cannot take nothing by the gift unless he accepts it fully. अब देखिए कुछ वर्ड्स पे ध्यान से फोकस करना। अगर हम किसी गिफ्ट्स को या कोई भी गिफ्ट है जिसमें बहुत सारे गिफ्ट आ रहे हैं, उसे सिंगल ट्रांसफर यानी कि एक ही बार में आप क्या कर रहे हो, कुछ गिफ्ट्स दे रहे हो किसी एक व्यक्ति को। यानी कि आप एक बात समझना, मेरे पास कौन सी दो प्रॉपर्टी है, A property B property. A property क्या है? प्रॉफिटेबल प्रॉपर्टी है, मतलब प्रॉफिटेबल प्रॉपर्टी का मतलब उसकी बहुत ज्यादा वैल्यू है। अब बी प्रॉपर्टी ये मान लो कि बी प्रॉपर्टी पे क्या चल रहा है, लोन चल रहा है। क्लियर? अब मेरी दो प्रॉपर्टी है, A property B property. A property क्या है? प्रॉफिटेबल प्रॉपर्टी, और जो बी प्रॉपर्टी है उस पर क्या चल रहा है? लोन चल रहा है। अब मैं ए प्रॉपर्टी बी प्रॉपर्टी आपको दे रहा हूं, ए प्रॉपर्टी बी प्रॉपर्टी किसे दे रहा हूं? आपको दे रहा हूं। क्लियर? तो कैसे दे रहा हूं? In the form of a single transfer, यानी कि अलग-अलग करके नहीं दे रहा कि पहले मैंने आपको गिफ्ट दिया ए प्रॉपर्टी का, फिर मैंने आपको गिफ्ट दिया बी प्रॉपर्टी का। मैं क्या दे रहा हूं? एक साथ दे रहा हूं। ए प्रॉपर्टी बी प्रॉपर्टी दोनों को एक साथ दे रहा हूं, किसे? आपको। यानी कि जो दो अलग-अलग प्रॉपर्टी हैं वो एक साथ गिफ्ट कर रहा हूं, किसे? To the same person. Clear? अब यहां से पढ़ना, the donee can take nothing by the gift unless he accepts it fully. आप ऐसा नहीं कह सकते कि आप ये कहें कि सर आपकी जो प्रॉफिटेबल वाली प्रॉपर्टी है ए प्रॉपर्टी, सिर्फ वो मैं लूंगा और जिस पे लोन चल रहा है यानी कि जिसके ऊपर लायबिलिटी है वो मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। अगर सिंगल ट्रांसफर दोनों प्रॉपर्टी एक साथ दे रहा हूं तो आपको या तो गिफ्ट पूरी तरीके से एक्सेप्ट करना पड़ेगा या रिफ्यूज करना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि पार्ट प्रॉपर्टी क्या कर लो, यानी कि पार्ट ऑफ द गिफ्ट को क्या कर लो, एक्सेप्ट कर लो, और जो लायबिलिटी वाला पार्ट है उसे क्या कर दो, रिफ्यूज कर दो। क्लियर? अब इलस्ट्रेशन जब हम समझेंगे तो और ज्यादा हमारे जो डाउट्स हैं वो क्लियर होंगे। क्लियर? बट हम पहले प्रोवाइजो 2 देख लेते हैं। Where a gift is in the form of two और मोर सेपरेट एंड इंडिपेंडेंट ट्रांसफर। अब यानी कि क्या है, जो हम क्या कर रहे हैं, दो और दो से ज्यादा सेपरेट या इंडिपेंडेंट ट्रांसफर कर रहे हैं, यानी कि प्रॉपर्टी ए मैं आपको अलग दे रहा हूं, प्रॉपर्टी बी मैं आपको अलग दे रहा हूं, टू द सेम पर्सन आपको दे रहा हूं, मतलब एक व्यक्ति को दे रहा हूं, सेम पर्सन को दे रहा हूं। Of several things the donee is at liberty to accept one of them and refuse the other. वहां पे क्या है, डोनी की क्या है, लिबर्टी है, उसकी मर्जी है कि जिससे उसे प्रॉफिट हो रहा है वो प्रॉपर्टी या उस गिफ्ट को क्या करे, एक्सेप्ट कर ले, और लाइबिलिटी वाले पार्ट को क्या कर सकता है, रिफ्यूज कर सकता है। क्यों कर सकता है यहाँ? क्योंकि यहाँ पे जो हम गिफ्ट दे रहे हैं वो कैसे दे रहे हैं, in the form of two और more separate and independent transfer. Clear? Although the former may be beneficial and the latter onerous, जो हमारा, हम चाहें तो हमारा जो बेनिफिशियल वाला पार्ट है उसे एक्सेप्ट कर लेंगे, और जो लाइबिलिटी वाला पार्ट यानी कि ऑनरस वाला पार्ट जो है उसे क्या कर सकते हैं, रिफ्यूज कर सकते हैं एक्सेप्ट करने से। क्लियर? अब देखिए इलस्ट्रेशन से पूरे डाउट क्लियर हो जाएंगे। A has shares in X, a prosperous joint stock company, and also shares in Y, a joint stock company in difficulties. अब ए एक व्यक्ति है जिसके पास शेयर्स हैं एक्स कंपनी के, एक्स कंपनी के शेयर हैं वो बहुत प्रॉफिटेबल शेयर्स हैं, क्लियर, उनकी वैल्यू बहुत बूम पे जा रही है, clear. And also shares in Y, a joint stock company in difficulties, और जो वाई शेयर्स हैं वो क्या जा रहे हैं, लॉस में जा रहे हैं, clear. Heavy calls are expected in respect of the shares in Y. A given B all his shares in joint stock company. B refused to accept the shares in Y. He cannot take the share in X. अगर बात करते हैं कि जैसे ए ने अपने सारे शेयर किसे देने, बी को दे दिए, कौन सी कंपनी के, एक्स कंपनी के शेयर्स, और कौन सी कंपनी के शेयर, वाई कंपनी के शेयर। एक्स कंपनी के जो शेयर थे वो कैसे थे, प्रॉफिटेबल, और जो वाई कंपनी के शेयर थे वो क्या थे, डिफिकल्टीज में थे, यानी कि लॉस हो सकता था उनसे, क्लियर। अब बी या तो एक्सेप्ट करेगा दोनों के शेयर्स, यानी कि एक्स के भी शेयर एक्सेप्ट करेगा, वाई के भी शेयर एक्सेप्ट करेगा। B refuse to accept the share in Y, अगर बी जिससे लॉस हो रहा है, जिससे लाइबिलिटी अराइज हो रही है, वाई कंपनी के शेयर को रिजेक्ट करता है, रिफ्यूज करता है एक्सेप्ट करने से, तो he can not take the shares in X, तो उसे एक्स के शेयर्स भी नहीं मिलेंगे। यहां से हमें क्या पता चलता है कि आप गिफ्ट को एक्सेप्ट करोगे, अगर in the form of single transfer है तो पूरा ही गिफ्ट एक्सेप्ट होगा, उस पे जो प्रॉफिट है, जो लाइबिलिटी है, सब चीज के साथ क्या होगा, वो गिफ्ट एक्सेप्ट होगा। ऐसा नहीं हो सकता उस गिफ्ट का पार्ट आप एक्सेप्ट कर दो और पार्ट को क्या कर दो, रिफ्यूज कर दो। अगर वही गिफ्ट इसमें दो और दो से ज्यादा सेपरेट या इंडिपेंडेंट ट्रांसफर हो रहा है, यानी कि आप एक्स कंपनी के शेयर पहले कर रहे हो फिर वाई कंपनी के शेयर कर रहे हो, उस सिचुएशन में जो डोनी है वो क्या कर सकता है, एक्सेप्ट भी कर सकता है, रिफ्यूज भी कर सकता है, क्योंकि वहां जो ट्रांसफर है वो एक से ज्यादा हो गया। मगर एक ही ट्रांसफर में जो आप गिफ्ट ट्रांसफर कर रहे हो तो आपको फुल्ली तरीके से क्या करना पड़ेगा, एक्सेप्ट करने पड़ेगा, अदरवाइज क्या होगा, वो पूरी तरीके से क्या हो जाएगा, रिफ्यूज कर दिया जाएगा। आप पार्टली एक्सेप्ट नहीं कर सकते और पार्टली को क्या नहीं कर सकते, रिफ्यूज नहीं कर सकते। क्लियर बच्चों, इलस्ट्रेशन होपफुली आपको समझ आया होगा। Come to the next slide.
Onerous gift to disqualified person. अब Onerous Gift क्या है? Gift with liability. To disqualified person का मतलब क्या हो गया? यानी कि ऐसे व्यक्ति को दिया गया है, डोनी को दिया गया है, डोनी क्या है? इनकम्पिटेंट है। तो मैंने क्या बताया था? डोनी इनकम्पिटेंट हो सकता है। अगर डोनी हमारा माइनर है तो वो क्या इनकम्पिटेंट है। एक्सेप्टेंस कैसे होगी? Acceptance through guardian. Clear? A donee not competent to contract and accepting property burdened by an obligation is not bound by his acceptance. अगर माइनर है, थ्रू गार्डियन उन्होंने क्या करी गई है, गिफ्ट की एक्सेप्टेंस हुई है Onerous Gift की, तो जो लाइबिलिटी अराइज हुई है, जो Onerous Gift की जो लाइबिलिटी अराइज है, उससे वो माइनर बाउंड नहीं होगा। But if after become competent, यानी कि जब वो कंपिटेंट बन जाएगा, यानी कि वो मेजर हो जाएगा, to contract and being aware of this obligation, और उसको ऑब्लिगेशन के बारे में अवेयर हो जाएगा, जब यानी कि जो वो माइनर है, जब वो मेजर हो जाएगा, उसे ऑब्लिगेशन के बारे में, लाइबिलिटी के बारे में पता चल जाएगा, he retains the property given, he become so bound. अब वो उसे क्या कर रहा है, उस चीज को एक्सेप्ट कर रहा है, उस गिफ्ट को एक्सेप्ट कर रहा है या उस प्रॉपर्टी को अपने पास रख रहा है, तो तब वो बंदा क्या हो जाएगा, वो पर्सन क्या हो जाएगा, वो पर्सन क्या हो जाएगा, बाउंड हो जाएगा। क्लियर? लाइबिलिटी जो भी अराइज होगी उस गिफ्ट में। क्लियर? अब एक और बात समझते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल, ए ने एक पर्सन है बी, उसे प्रॉपर्टी दी, सी क्या था, बी का गार्डियन था, सी ने वो property on the behalf of B accept कर ली। क्लियर? अब on the behalf of B property किसने एक्सेप्ट करी है, सी ने। अब बी जब मेजर हो गया, अगर वो उस प्रॉपर्टी को रखता है तो जो उस प्रॉपर्टी की लाइबिलिटी थी वो उसके लिए लाइबल हो जाएगा। जब वो कंपिटेंट होगा, यानी कि बी जब मेजर होगा, तब वो उस प्रॉपर्टी को रिटेन करता है, अपने पास रखता है, तो क्या हो जाएगा, ही बिकम सो बाउंड, यानी कि वो पर्सन क्या हो जाएगा, लाइबल हो जाएगा। क्लियर? जब तक वो माइनर है वो लाइबल नहीं होगा उस गिफ्ट की क्या लाइबिलिटी के लिए। क्लियर? उस पर कोई भी ऑब्लिगेशन रेज नहीं होंगे। Come to the section number 128, universal donee. Subject to the provision of section 127, where a gift consists of the donor's whole property, the donee is personally liable for the all the debts due to and the liability of the donor at the time of the gift to the extent of the property comprised therein. अगर हम बात करते हैं यूनिवर्सल डोनी का मतलब क्या होता है कि जो भी आप प्रॉपर्टी ले रहे हैं और अगर उस पर जो भी लाइबिलिटी अराइज है उसके लिए आप पर्सनली लाइबल होते हैं, जो भी डेप्ट उस प्रॉपर्टी पे अराइज है। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैंने कोई प्रॉपर्टी गिफ्ट करी है किसी व्यक्ति को 10 लाख रुपए की, क्लियर? अब उस पर्सन को प्रॉपर्टी मिल गई 10 लाख रुपए की और जो उस प्रॉपर्टी पे लाइबिलिटी अराइज थी वो 5 लाख की थी, क्लियर? अब जो दूसरे व्यक्ति को मैंने क्या दिया, प्रॉपर्टी दी है, जो गिफ्ट दिया है, जो डोनी है, डोनी जिसने एक्सेप्ट करा है वो गिफ्ट, अब वो क्या करेगा, जो 5 लाख की लाइबिलिटी है उसके लिए भी क्या होगा, लाइबल होगा। तो वो 10 लाख रुपए में से 5 लाख रुपए क्या कर देगा, उस प्रॉपर्टी में से उसे देने होंगे। ध्यान से समझना, लाइबिलिटी गिफ्ट की जो लाइबिलिटी की अमाउंट है वो गिफ्ट के अमाउंट से ज्यादा कभी नहीं होगी। मतलब अगर मैंने कोई प्रॉपर्टी 10 लाख की दी है सामने वाले को, डोनी को, तो डोनी ने 10 लाख की क्या करी, एक्सेप्टेंस करी, उस पर लाइबिलिटी अगर 12 लाख की भी है उस प्रॉपर्टी पे, तब भी जो डोनी है वो लाइबल कितने के लिए होगा, 10 लाख के लिए होगा। यानी कि जो मैक्सिमम लाइबिलिटी होगी वो कितनी होगी, अमाउंट ऑफ द गिफ्ट, यानी कि अमाउंट ऑफ द गिफ्ट से ज्यादा लाइबिलिटी रेज नहीं होगी किसके ऊपर, डोनी के ऊपर। Come to the section number 129, saving of donation mortis causa and Mohammedan law. Nothing in this chapter related to the gifts of movable property made in the contemplation of death and shall be deemed to affect any rule of Mohammedan law. जैसा कि आप सभी ने सुना होगा, डेथ बेड ट्रांजेक्शन होती है, जिसे हम मुस्लिम टर्मिनोलॉजी में क्या कहते हैं, मर्जुल मौत। वो क्या होता है स्टूडेंट्स, इस्लामिक लॉ में अगर कोई भी पर्सन है उसके क्या होते हैं, जैसे डेथ की स्टेज होती है, यानी कि ऐसी सिचुएशन होती है कि वो मरने वाला होता है, अगर वो कोई गिफ्ट, मूवेबल प्रॉपर्टी का गिफ्ट किसी व्यक्ति को देता है तो वो हमारा tpa से गवर्न नहीं होता। तो यानी कि अगर कोई भी डेथ बेड ट्रांजेक्शन है इस्लामिक लॉ में तो वो हमारी tpa से गवर्न नहीं होती। Clear? Saving of donation mortis causa and Mohammedan law not govern by the, यानी कि सेविंग मतलब क्या हो गया, एक्सेप्शन, tpa से गवर्न नहीं होंगे हमारे ऐसे ट्रांसफर। होपफुली आप सभी को टॉपिक समझ आया हो। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी जगह नहीं समझ आ रहा, तो please DM on my Instagram account, link description में। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को सपोर्ट दीजिए, ज्यादा से ज्यादा share करिए, लाइक करिए, subscribe my channel, also press bell icon for the new videos. जो स्टूडेंट नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। कोई भी किसी भी लॉ सब्जेक्ट में किसी में भी आपको क्वेरी है, कोई प्रॉब्लम समझ नहीं आ रहा, कोई पर्टिकुलर सेक्शन समझ नहीं आ रहा, तो प्लीज मुझे DM करें। मैं जितना जल्द से जल्द होगा आपको रिप्लाई करूंगा और आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूंगा। Thank you so much, have a nice day, take care.